Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में एक और जॉब रिक्रूटमेंट देखने वाले हैं जो कि infosys की तरफ से आ रही है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सब कुछ बताने वाला हूँ। और इसके अप्लाई का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप सिंपल लिंक पर क्लिक करके इसके अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनी के लिंक मिलेंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा उनके लिए अप्लाई करेगा, अभी भी काफी लिंक एक्टिव है। तो अब बात करते हैं जॉब के बारे में। तो जॉब infosys की ऑफिशियल वेबसाइट पोस्ट की हुई है, चेकआउट कर लीजिएगा, career dot infosys dot com, link आपको मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो infosys अभी हायरिंग कर दी है Information Security Engineer के लिए, और आपको जॉब मिलती है infosys में। जो आपकी जॉब का रोल होने वाला है वो सिक्योरिटी इंजीनियर का होने वाला है। बात करें आपकी जॉब की लोकेशन के बारे में, तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको बेंगलुरु लोकेशन पर जॉब मिलने वाली है और आप एग्जाम क्रैक करते हो infosys का तो। एंड एक पॉइंट और क्लियर कर दूं कि ये लोकेशन कंफर्म नहीं है, आपको कोई और लोकेशन भी मिल सकती है, इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है। जो आपकी लोकेशन होने वाली है उनकी बिजनेस की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होने वाली है। अगर कंपनी को बेंगलुरु लोकेशन पर जरूरत होगी तो आपको बेंगलुरु लोकेशन पर जॉब मिल जाएगी, अदरवाइज आपको किसी और लोकेशन पर भी जॉब मिल सकती है जो उनकी बिजनेस के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग होने वाला है। तो मैंने आपको ऑलरेडी ये वाला पॉइंट क्लियर कर दिया है आपकी जॉब के regarding. Now main point, what is the eligibility criteria. तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है एजुकेशन रिक्वायरमेंट में आपने बैचलर डिग्री कराया, आपने बी बी टेक कराया, आपने एम एम टेक कराया, आपने बी एस सी कराया, आपने बी सी ए कराया, आपने एम सी ए कराया, तो आप सभी इसके एलिजिबल होने वाले हो, आप सभी इसके अप्लाई कर सकते हो। एंड आपने अपनी B B tech B C किसी ब्रांच से कराओ, like electrical, mechanical, civil, computer science, तो आप सभी इसके एलिजिबल होने वाले हो, आप सभी इसके अप्लाई कर सकते हो। इन्होंने पर्टिकुलरली कोई ब्रांच मेंशन नहीं करा हुआ है, आपका जो भी ब्रांच होने वाला है आप इसको अप्लाई कर सकते हो, लेकिन आपने एटलीस्ट बैचलर डिग्री करा है तो ही आप इसके एलिजिबल होने वाले हो, तो ही आप इसको अप्लाई कर सकते हो। बात करें बैच के बारे में कि कौन कौन से बैच इसमें अप्लाई कर सकते हैं, तो उन्होंने मेंशन करा हुआ है आपके पास जीरो ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप इसके एलिजिबल होने वाले हो। आप 19 बैच के हो, आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, आपने कहीं जॉब नहीं करी तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। आप 20 बैच के हो, 21 बैच में पास आउट होने वाले हो, तो आप तीनों इसके एलिजिबल होने वाले हो, आप तीनों इसके अप्लाई कर सकते हो। मे भी आपको मौका मिल सकता है infosys में जॉब करने का सिक्योरिटी इंजीनियर की पोजीशन पर। बात करें परसेंटेज क्राइटेरिया के बारे में, तो उन्होंने परसेंटेज क्राइटेरिया पर्टिकुलरली मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है infosys के ऊपर, जिसमें मैंने बताया उसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, उसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, उसके Exam Pattern के बारे में, कुछ क्वेश्चन भी मैंने प्रोवाइड किया है, एक बार चेकआउट करिएगा। इस वीडियो का लिंक डाल दूंगा मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको डेफिनेटली इस वीडियो से काफी नॉलेज मिलने वाली है infosys के बारे में, तो एक बार चेकआउट करिएगा। एंड इन्होंने कुछ स्किल भी मेंशन करा हुआ है जो कि आपके पास होना चाहिए, आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हो। फर्स्ट पॉइंट है कि आपको साइबर सिक्योरिटी के फील्ड में नॉलेज होनी चाहिए, आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम की नॉलेज होनी चाहिए, आपको विंडो की नॉलेज है, लाइनक्स की नॉलेज है, आपको मैक में वर्क करना आना चाहिए। इसके साथ साथ आपको डेटाबेस की नॉलेज भी होनी चाहिए। इन्होंने मेंशन करा हुआ है आपको R D B S, no S Q L and web application की नॉलेज होनी चाहिए और आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हो। एंड नेक्स्ट मेन पॉइंट, आपको एटलीस्ट एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज आनी चाहिए। आपको शेल स्क्रिप्ट आता है, आपको पाइथन आता है, आपको रूबी आता है, या आपको डॉट नेट की नॉलेज है तो भी आपका काम चल जाएगा और आप इसके लिए अप्लाई करने वाले हो। जब भी आपका इंटरव्यू होने वाला है तो डेफिनेटली आपसे पूछने वाले साइबर सिक्योरिटी के बारे में, स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज के बारे में, कंप्यूटर नेटवर्क के बारे में, डेटाबेस के बारे में, अगर आप एग्जाम क्लियर करते हो infosys का तो। तो ये कुछ स्किल थी जो आपके पास होना चाहिए अगर आप इसके अप्लाई करने वाले हो।
I know कि काफ़ी ज़्यादा मांग रहे हैं फ्रेशर से, लेकिन आपको बेसिक आइडिया इन सब के बारे में तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि पहले आपको ट्रेनिंग मिलेगी और आप एग्जाम क्लियर करते हो, इंटरव्यू क्लियर करते हो, तो पहले आपको ट्रेनिंग मिलेगी, उसके बाद आपको जॉब मिलने वाली है। जॉब से पहले आपकी ट्रेनिंग होगी, उसमें आपको ये सबको सिखाया जाएगा, जो भी कंपनी की रिक्वायरमेंट होगी, देन उसके अकॉर्डिंग आपको ट्रेन किया जाएगा, देन उसके बाद आपको काम मिलने वाला है। एंड उन्होंने कोई सर्टिफिकेट भी मेंशन करा हुआ है जो आपके पास है तो डेफिनेटली आपके लिए एडवांटेज होने वाला है। अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपके पास सिस्टम इंजीनियर का सर्टिफिकेट है, नेटवर्क सिक्योरिटी का है, एथिकल हैकिंग का है, तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपके लिए प्लस पॉइंट होने वाला है। अगर आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, इन्होंने मेंशन करा हुआ है नॉट मैंडेटरी। बात करें आपके जॉब के रोल के बारे में, आपको जॉब मिलती है infosys में तो आपको काम क्या करना पड़ेगा, इन्होंने मेंशन भी करा हुआ है रिस्पॉन्सिबिलिटी वाले सेक्शन में। मैंने आपको ऑलरेडी बताया जो आपकी जॉब होने वाली है सिक्योरिटी इंजीनियर की होने वाली है, तो आपको कंपनी के इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर को सपोर्ट प्रोवाइड करना पड़ेगा, उसको मेंटेन करके रखना पड़ेगा। इसके साथ साथ आपको रिपोर्ट बनानी पड़ेगी, रिपोर्ट प्रोड्यूस करनी पड़ेगी उनके सिक्योरिटी इंसिडेंट्स के ऊपर। लेट सपोज सिस्टम में कोई बग आता है, कोई प्रॉब्लम आती है या कोई न्यू सिस्टम ऐड हो रहा है, तो वो आपको रिकॉर्ड करना पड़ेगा, आपको उसकी रिपोर्ट बनानी पड़ेगी। एंड जो टीम का लीड होने वाला है, जो एक्टर्स होने वाले हैं, आपको उनको डिलीवर करना पड़ेगा। एंड इसके साथ साथ जो साइबर सिक्योरिटीज के हेड होने वाले हैं, आपको उनके साथ क्लोजली वर्क करना पड़ेगा, उनको हेल्प करनी पड़ेगी इनडायरेक्टली और डायरेक्टली, एंड उनको सपोर्ट भी प्रोवाइड करना पड़ेगा अगर उन्हें जरूरत पड़ती है तो। तो ये कुछ बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी जो आपको करनी पड़ेंगी और आपको जॉब मिलती है infosys में। तो बात करें सैलरी पैकेज के बारे में, तो उन्होंने पर्टिकुलर सैलरी पैकेज मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन मैं आपको एक आइडिया दे देता हूँ आपकी सैलरी के बारे में। आपको 3.9 LPA से लेके 4.5 तक का पैकेज मिल जाएगा, आपको जॉब मिलती है infosys में सिक्योरिटी इंजीनियर की। ये मैं आपको अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ, लेकिन आप इतना एक्सपेक्ट कर सकते हो infosys से इतना पैकेज आपको आराम से मिल जाएगा और आपको जॉब मिलती है infosys में। तो, तो आई होप आपको मैंने सबको समझा दिया होगा। नाउ मेन पॉइंट की अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पे क्लिक करना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा अप्लाई वाला, उस पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलने वाला है, आपको फॉर्म दिखाई दे रहा होगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। पहले आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका इंटरव्यू की लोकेशन, आपको जहां भी इंटरव्यू कंडक्ट कराना है अपना, आप लोकेशन फिलअप कर सकते हो। देन एक ऑप्शन होगा करेंट प्रीवियस एम्प्लॉय वाला, आपने कहीं जॉब करी है किसी कंपनी में तो आप फिलअप कर सकते हो, अदरवाइज आप फ्रेशर हो तो आपको सिंपली वन फिलअप करना है। ध्यान रखिएगा वन फिलअप करना है, अदरवाइज फॉर्म सबमिट नहीं होगा। इसके अलावा आपको कोई और ऑप्शन मिलने वाला नहीं है, आपको वन फिलअप करना पड़ेगा जब भी आप फॉर्म फिलअप करने वाले हो। देन आपका एक्सपीरियंस, आपके पास कोई एक्सपीरियंस है, आप फ्रेशर हो, ऑब्वियसली जीरो फिलअप करिएगा। देन आपकी स्किल्स, आपको जो भी स्किल आती है like C, C plus plus, Java, Python, Android fill up करेगा, सर्च करेगा, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। लेट सपोज कि आपको एंड्रॉइड आता है, आप एंड्रॉइड टाइप करेगा, आपको एंड्रॉइड मिल जाएगा ऑप्शन में, क्लिक करेगा, आपका ऐड हो जाएगा। देन आपका फोन नंबर, जो भी फोन नंबर हो फिलअप करेगा। देन आपका रेज्यूमे अपलोड करेगा, अपलोड करने का नीचे एक ऑप्शन होगा अप्लाई वाला, उस पर क्लिक करेगा। एंड उसके बाद आपको मैसेज भी शो होने वाला है अप्लाई का कि आपने इसको अप्लाई कर दिया है। एंड आपके पास मेल भी आने वाला है कंपनी की तरफ से, कुछ इस टाइप का मेल होगा कि आपने इसके लिए अप्लाई कर दिया है। एंड जब भी इसका एग्जाम होने वाला है या इंटरव्यू होने वाला है, आपके पास टेस्ट का लिंक आने वाला है या आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, आपकी प्रोफाइल सेलेक्ट होती है तो। तो आई होप आपको सबको समझ में आ गया होगा। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट रहेगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, टेलीग्राम पे भी मैसेज करिएगा। वीडियो पसंद है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.